Hello and welcome students, myself Neeru Gupta, Associate Professor, Department of Chemistry, Government MS College, Bikaner. Students, आज की ये क्लास में फिर से आपका स्वागत है। बीएससी पार्ट थर्ड का फर्स्ट पेपर हम पढ़ रहे हैं और हमारी फोर्थ यूनिट का फर्स्ट चैप्टर चल रहा है और आज हम उसके जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है मेटेलोपोरफायरिन्स या धात्विक पोरफायरिन। मेटेलोपोरफायरिन से अगर हम नाम पर ध्यान दें तो हम ये चीज़ समझ सकते हैं कि एक पोरफायरिन कॉम्प्लेक्स होगा और उसके अंदर एक धातु का परमाणु होगा। सो पोरफायरिन्स क्या होते हैं पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है। Porphyrins are one of the most important group of bio inorganic compounds in which a metal ion is surrounded by the four nitrogen of porphyrin ring. Metalloporphyrins क्या हैं, उसके लिए पोरफायरिन रिंग कैसे बनती है। Porphyrin are made of four pyrrole rings linked together through methane bridge. चार पायरोल के मॉलिक्यूल अगर मीथेन ब्रिज से आपस में जुड़ जाएं तो एक पोरफायरिन वलय प्राप्त होती है और इस पोरफायरिन वलय में जब एक मेटल आयन एंटर करता है तो बनने वाली स्ट्रक्चर को हम मेटल पोरफायरिन कहते हैं। Therefore they have macrocyclic pyrrole system. तो हम ये कह सकते हैं कि ये एक वृहद पायरोल सिस्टम है जिसमें कि कॉन्जुगेटेड या संयुग्मित डबल बॉन्ड पाए जाते हैं, जैसा कि आप इस चित्र में, इस फिगर में देख रहे हैं। चार पायरोल रिंग आपको इसमें दिख रही हैं जो कि मीथेन ब्रिज से जुड़ी हुई हैं। ये पोरफायरिन रिंग अभी बिना मेटल के है। अगर इस पोरफायरिन रिंग का हम ध्यान देखें तो इसमें हमें चार नाइट्रोजन दिखाई दे रही हैं, लेकिन चार में से दो नाइट्रोजन एक तरह की हैं और दो नाइट्रोजन दूसरी तरह की हैं। इस चीज़ को हम समझ लेते हैं कि the porphyrin ring act as tetradentate ligand. Porphyrin ring में, पोरफायरिन रिंग को हम कह सकते हैं कि ये एक टेट्राडेंटेट लिगेंड है, यानी कि ये चार लिगेंड्स, चार इसमें हमारे पास पोजीशंस हैं जहाँ से बॉन्डिंग हो सकती है with four nitrogen donor site. और ये जो चार पोजीशंस हैं वो चार नाइट्रोजन की डोनर साइट्स या दाता क्षेत्र हैं। Two of these are tertiary donor positions, दो स्थितियां हैं जिन्हें हम तृतीयक दाता स्थितियां कहते हैं, and while other two are secondary donor positions, बाकी की दो सेकेंडरी या द्वितीयक स्थितियां हैं। Thus a porphyrin ring act as a tetradentate di-negative ligand, अर्थात पोरफायरिन वलय एक टेट्राडेंटेट या चतुष्दंतुक डाई नेगेटिव यानी कि द्वि एनायन या द्विऋणायन लिगेंड की तरह से व्यवहार करती है। अब चूँकि ये डाई नेगेटिव लिगेंड है तो इसमें कोई भी डाई पॉजिटिव कैटायन आसानी से फिट हो जाएगा और उसमें सबसे मुख्य रूप से होते हैं fer F E plus two, M G plus two या निकल प्लस टू, जो कि इस पोरफायरिन रिंग के साथ एक न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, जिसकी स्ट्रक्चर हमें इस चित्र में दिखाई दे रही है। चार पोरफायरिन वलय आप देख रहे हैं, नाइट्रोजन देख रहे हैं चार, यानी कि ये एक टेट्राडेंटेट चतुष्दंतुक लिगेंड है। एम जो सिंबल है वो मेटल के लिए यूज़ किया गया है और ये एम जैसा हमने बात की कि आयरन भी हो सकता है, मैग्नीशियम भी हो सकता है, निकल भी हो सकता है, जिंक भी हो सकता है। इनमें से कोई भी एटम इसके अंदर अगर फिट होगा तो बनने वाली स्ट्रक्चर मेटलोपोरफायरिन होगी, यानी उसकी हम डेफिनेशन अगर हम देना चाहें तो हमारे पास क्या परिभाषा आएगी? The complex in which a metal ion is held in a porphyrin ring system are called metalloporphyrins. यानी कि वह संकुल जिसमें एक पोरफायरिन वलय में एक धातु आयन जुड़ा रहता है, धात्विक पोरफायरिन्स या मेटलोपोरफायरिन्स कहलाते हैं। And such complexes play a vital role in biological system. और ये मेटलोपोरफायरिन्स जीव जगत के, यानी कि दोनों ही वनस्पति और जंतु जगत के महत्वपूर्ण यौगिक हैं। The best value of size of the central hole has been estimated to be radius of 0.2 nanometer. अब ये जो होल देख रहे हैं जहाँ मेटल आयन को एंटर करना है, उसका सबसे सही साइज़ क्या होना चाहिए, तो ये पाया गया कि अगर वो रेडियस, उस धातु आयन की रेडियस 0.2 नैनोमीटर है तो वो आइडियल होगा और ये ideal position first transition series यानी कि प्रथम संक्रमण श्रेणी के तत्वों के लिए सबसे सूटेबल होती है, सबसे उपयुक्त होती है। अगर आकार इससे छोटा होगा तो भी रिंग रफल हो जाएगी, यानी कि सिकुड़ जाएगी और उससे नाइट्रोजन एटम मेटल के साथ प्रॉपर बॉन्डिंग नहीं कर पाएगा। और यदि ये साइज़ मेटल आयन का बड़ा होगा होल से तो भी मेटल आयन इस होल में फिट नहीं होगा और फोर नाइट्रोजन एटम के प्लेन से या समतल से बाहर चला जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि मेटलोपोरफायरिन एक स्टेबल कॉम्प्लेक्स तभी बनेगा जब उसके सेंट्रल होल, जिसका कि रेडियस 0.2 नैनोमीटर है, उसके अनुसार ही फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ अर्थात प्रथम संक्रमण श्रेणी का कोई भी तत्व उसमें प्रवेश करे। अब हम दो मेटलोपोरफायरिन जिनकी इस चैप्टर में चर्चा करने वाले हैं वो हैं पौधों में पाया जाने वाला हरा पदार्थ क्लोरोफिल, जो कि प्लांट्स के प्रकाश संश्लेषण के लिए उत्तरदायी होता है, जो कि एक मैग्नीशियम पोरफायरिन है। और इसी प्रकार हम दूसरे की बात करें तो वो है सभी जंतुओं में पाए जाने वाला रक्त में लाल रंग के लिए उत्तरदायी पदार्थ हीमोग्लोबिन, जो कि एक आयरन पोरफायरिन है। इन दोनों की स्ट्रक्चर आप देखिए, हमने यहाँ पर ड्रॉ की हुई है।
एक है जिसमें कि एफ़ एंटर किया है पोरफायरिन रिंग में, दूसरा है जिसमें मैग्नीशियम ने एंटर किया है पोरफायरिन रिंग में। एक स्ट्रक्चर है हीम की यानी कि हीमोग्लोबिन की, और दूसरी स्ट्रक्चर है क्लोरोफिल की। क्लोरोफिल और मैग्नीशियम, क्लोरोफिल और हीमोग्लोबिन दोनों मेटल पोरफायरिन हैं, जिनमें दोनों में पोरफायरिन वलय के अंदर हीम में एफ़ और क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है। तो ये मेटलोपोरफायरिन का एक जनरल इंट्रोडक्शन है और इन मेटलोपोरफायरिन में अब आपको जो दो कंपाउंड्स पढ़ने हैं वो है, दो कॉम्प्लेक्स पढ़ने हैं, वो है आयरन प्रोटोपोरफायरिन्स यानी कि हीमोग्लोबिन और क्लोरोफिल यानी कि प्रकाश संश्लेषण में जो हरित पदार्थ पाया जाता है उसकी स्ट्रक्चर। हम स्ट्रक्चर और उनका रोल इस चैप्टर में आगे अगले टॉपिक्स में कंटिन्यू करेंगे। तो आप इन स्ट्रक्चर्स को देखें, इनको एक बार ड्रॉ करने की कोशिश करें और ड्रॉ करने के बाद आपको ये चीज़ जब हम आगे इनके स्ट्रक्चर और इनका रोल पढ़ेंगे तो आपको ये स्ट्रक्चर्स ध्यान में रखनी होंगी। तो आज के इस लेक्चर में मेटलोपोरफायरिन का इंट्रोडक्शन हमने शामिल किया। नेक्स्ट लेक्चर में हम हीमोग्लोबिन और मायोग्लोबिन के बारे में बात करेंगे, उनके रोल के बारे में बात करेंगे। And till then thanks.